हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे आप सभी? This is krushi mam, स्वागत करते हैं सभी का NEET rankplus channel पे। आज हम लोग करने वाले हैं क्लास 12 के ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, ऐसे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक्स जिसमें से आपका neet का पेपर बनने वाला है। तो अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा जिसमें मैंने क्लास 11, पूरे class 11 biology के कौन से ऐसे Most Important Topics है, मोस्ट फ्रीक्वेंटली टॉपिक्स है, मोस्ट रिपीटेड टॉपिक्स है जिसमें से आपका neet 2024 का पेपर बनने वाला है, वो वीडियो आपको जरूर देखना है। यहाँ पर आई बटन में आपको लिंक कर रखा होगा and you have to watch that video. And ये वीडियो आपको 1.5x पे लगा देना है ताकि आप एंड तक बने रहे। तो चलिए अब शुरू करते हैं क्लास 12 के ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। देखो पीवाईक्यू से हमें ये पता चलता है कि कौन से फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक्स है, राइट। तो वही बेसिस पे हम लोग फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक्स निकाल रहे हैं। सबसे पहले तो sexual reproduction in flowering plants वाले चैप्टर में आ जाइए। इसमें आपको मेगास्पोर कर लेना है, एकदम श्योर शॉर्ट क्वेश्चन आने वाला है मेगास्पोर, फिर ओव्यूल, टीएस ऑफ एंथर, फिर एपोमिक्सिस, एपोमिक्सिस बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद में ह्यूमन रिप्रोडक्शन में आ जाइए तो इसमें गैमेटोजेनेसिस पे क्वेश्चन आता ही आता है। देखो किस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे आपको स्पर्मेटोजेनेसिस एंड oogenesis में। प्राइमरी oocyte diploid है, हैप्लॉइड है, फिर एक प्राइमरी, अ, ये है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है, तो कितने स्पर्मेटिड्स बनेंगे, कितने स्पर्मेटोजोआ बनेंगे, तो वैसे वो ना number based, numerical based questions आ सकते हैं। फिर उसके बाद में एम्ब्रियो डेवलपमेंट जो टॉपिक है वो आपको पढ़ लेना है कि कौन से स्टेजेस है, पार्चुरेशन क्या है। फिर menstrual cycle, of course menstrual cycle का तो मतलब इंपॉर्टेंस बताने का भी जरूरत नहीं है, because menstrual cycle के, अ, क्या हार्मोनल चेंजेस होते हैं वो आपको पता होना चाहिए, कौन से डे से कौन से डे का ये फेज रहता है, दूसरा फेज, ये सब फेजेस के, अ, स्पैन पता होने चाहिए कि क्या है, कौन से डे से कौन सा डे तक, ठीक है। फिर रिप्रोडक्टिव हेल्थ में ऑफ कोर्स आईयूडी जो टॉपिक है, you can't miss that topic बच्चों। You, if you analyse all these PYQs ना, ये आईयूडी टॉपिक में से आपको हर साल क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। रिप्रोडक्टिव हेल्थ पूरा चैप्टर जो आईयूडी का टॉपिक है, इतना सा टॉपिक है, राइट, पर इतना इंपॉर्टेंट है। फिर एआरटी, एआरटी के जो भी टेक्निक्स है, जैसे कि आईवीएफ हो गया, एम्ब्रियो ट्रांसफर हो गया, जिफ्ट, गिफ्ट, ये सब पता होना चाहिए। उसका ना, अ, फुल फॉर्म पता होना चाहिए, क्योंकि अभी neet 2019 के 18 में ही ये क्वेश्चन आया था कि गिफ्ट का फुल फॉर्म बताओ। मतलब ऐसे सिंपल क्वेश्चंस भी आ जाते हैं neet एग्जाम में, तो इसमें सारे फुल फॉर्म्स पता होने चाहिए, ठीक है। Next is MTP. MTP पे शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन आने वाला है आपको, medical termination of pregnancy. Next chapter में आ जाइए, next new unit that is genetic and evolution, high weightage unit, सबसे high weightage unit, right, genetics and evolution. इसमें से सबसे पहला chapter that is heredity and variation, तो इसमें प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस वाला जो चैप्टर है उसमें आपको म्यूटेशन पता होना चाहिए, सेक्स डिटर्मिनेशन पता होना चाहिए एंड क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स पता होना चाहिए। जो भी क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स है ना, तो उसमें कौन सा क्रोमोसोम अफेक्ट होता है, क्या क्या सिम्टम्स देखे जाते हैं, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है।
फिर molecular base of inheritance which is very very important chapter. तो इसमें आपको वो जो, um, प्रोसेसेस है दैट इज ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, ये तो कर ही लेना है, पर साथ साथ में आपको जेनेटिक कोड एंड एचजीपी करना है। एचजीपी कई सारे बच्चे स्किप कर लेते हैं, पर एचजीपी के जो पॉइंट्स है ना कि what was the need of HGP, तो पॉइंट्स से सवाल आते हैं, एमसीक्यूज, डायरेक्ट एमसीक्यूज बनते हैं फ्रॉम दोज पॉइंट्स कि कौन सा क्रोमोसोम सबसे छोटा, कौन सा क्रोमोसोम सबसे, अ, लंबा एंड सबसे ज़्यादा टाइम किसको लग गया सीक्वेंसिंग करने के। तो ये सारे क्वेश्चंस जो है वो पॉइंटर बेस्ड क्वेश्चन है, जो एचजीपी वाले पॉइंटर्स है आपको पता चल जाएगा। फिर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करना है। Last chapter of this unit that is evolution. Evolution में जो थियरीज है, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जो थियरीज है कि स्पॉन्टेनियस थियरी है, फिर, अ, ए बायोजेनेसिस, बायोजेनेसिस, यूरे मिलर एक्सपेरिमेंट, यूरे मिलर एक्सपेरिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये सब आपको कर लेना है। फिर हार्डी वीनबर्ग, हार्डी वीनबर्ग से कैसे क्वेश्चंस आएंगे आपको, न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे कि, um, number of allele frequency is this, या, uh, ये अलील का इतना है, या हेट्रोजाइगस का इतना है। तो आपको पहचानने आना चाहिए कि क्वेश्चन में क्या दिया गया है, अलील फ्रीक्वेंसी कैसे निकालना है, एवरीथिंग। अगर आपको ज़रा भी डाउट होता है ना तो आप यहाँ पर चैनल में आ जाना, ठीक है, ये वन डे वन चैप्टर वाले प्लेलिस्ट में आ जाना, इसमें इवोल्यूशन चैप्टर करवा रखा है, तो वो इवोल्यूशन चैप्टर में देख लेना कि कैसे करना है आपको। इसमें सारे चैप्टर्स आपको मिल जाएंगे। Same goes with NEET Pratigya playlist, तो इसमें भी आपको अगर पीवाईक्यूज प्रैक्टिस करने हो, मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करने हो, तो ये वाले प्लेलिस्ट में आ जाना, सारे मतलब चैप्टर्स हो जाएंगे, आपको एकदम अच्छी तरीके से प्रैक्टिस मिल जाएगा। एंड क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करना है, बिकॉज ये प्लेलिस्ट में ना खाली क्वेश्चंस के ऊपर फोकस कर रखा है। दिस इज प्रैक्टिस वाला playlist and this is theory वाला प्लेलिस्ट। तो अगर आपको थियोरी में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, एनसीईआरटी रीडिंग करने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपका सोल्यूशन इज दिस प्लेलिस्ट, ठीक है। और अगर आपको प्रैक्टिस करने में प्रॉब्लम हो रहा है, थियोरी पढ़ ली, अभी प्रैक्टिस नहीं समझ में आ रहा कि क्वेश्चंस आ रहे हैं तो क्वेश्चंस कैसे करने वो नहीं समझ में आ रहा, तब ये प्लेलिस्ट में आ जाइए, ठीक है। इसमें हर एक क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना है वो मैं आपको सिखा रही हूँ। हर एक चैप्टर का है प्लेलिस्ट, तो ऐसे आपको कर लेना है। ह्यूमन इवोल्यूशन जो लास्ट टॉपिक है, तो उसमें ना फ्लो चार्ट बेस्ड क्वेश्चन आता है कि पहले कौन आया, फिर कौन आया, फिर कौन आया। तो ड्रायोपिथिकस, रामापिथिकस, उसके बाद में ये आया वो आया, तो वो पूरा फ्लो चार्ट पता होना चाहिए, ठीक है। Next is human health and disease, तो इसमें चिकनगुनिया जो न्यूली एडेड टॉपिक है, तो न्यूली एडेड टॉपिक जो भी है ना वो सारे इंपॉर्टेंट है। तो चिकनगुनिया न्यूली एडेड टॉपिक है, तो ये तो हमें करना, ये मिस आउट नहीं करना। फिर मलेरिया, ऑफकोर्स मलेरिया तो एकदम इंपॉर्टेंट है। फिर cancer, HIV, and last is drug and alcohol abuse. Drug and alcohol abuse में से ना they never miss out any question, मतलब इट्स मैंडेटरी कि ड्रग एंड अल्कोहल अब्यूज में से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। फिर माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर वाला जो चैप्टर है, इसमें से ना आपको क्या करना है, वो जो एक पर्टिकुलर, अ, ये है पैराग्राफ है, दैट इज बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स।
Chemical production and bioactive molecules करके एक पैराग्राफ आपको दिख रहा होगा, तीन पैराग्राफ्स आपको दिख रहे होंगे। वो तीन पैराग्राफ्स इतने इंपॉर्टेंट है बच्चों, मतलब आप, आप सम, समझ लो कि आपको 80 टू 90% ऑफ दिस चैप्टर सिर्फ वही तीन पैराग्राफ से पूछ लेंगे, और इतना ज़्यादा इंफॉर्मेशन है सिर्फ वो तीन पैराग्राफ से कि पूरा चैप्टर एक साइड और वो तीन पैराग्राफ्स एक साइड, तो वो तो हमें कर ही लेना है। फिर लास्ट इज, uh, सीवेज ट्रीटमेंट, तो सीवेज ट्रीटमेंट हमें कर लेना है। प्राइमरी ट्रीटमेंट आ गया, उसमें secondary treatment, tertiary treatment. Primary treatment को फिजिकल ट्रीटमेंट बोलते हैं, सेकेंडरी ट्रीटमेंट को बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट बोलते हैं, तो ये पता होना चाहिए, वो वर्डिंग्स पता होने चाहिए। फिर बीओडी टॉपिक जो है उसी में वो कर लेना है। फिर नेक्स्ट टॉपिक बायोटेक्नोलॉजी टॉपिक में आ जा, आ जाते हैं। तो फर्स्ट वाला जो चैप्टर है उसमें आपको recombinant DNA technology, that is R DNA technology तो कर ही लेना है, है ना। नीड नॉट टू से कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। फिर एप्लीकेशन वाले चैप्टर में आ जाइए तो इसमें आपको BT crops and transgenic animals करना है। इसके ऊपर आपको टबैको के ऊपर, अ, पूछ सकते हैं, मैकेनिज्म के ऊपर पूछ सकते हैं कि बैसिलस थुरिंजिएंसिस कैसे काम करता है, तो वो मैकेनिज्म पता होना चाहिए, ठीक है, कि वो पोर्स लाता है मिडगट में, वो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। फिर लास्ट यूनिट में आ जाइए, that is organisms and, uh, environment वाला जो चैप्टर है, इसमें पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स करके जो है, ये है म्यूचुअलिज्म है, कमेंसालिज्म है, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में इकोसिस्टम वाले चैप्टर में आ जाइए तो उसमें आपको पिरामिड से सवाल आएगा, एनर्जी फ्लो से सवाल आएगा। एनर्जी फ्लो से सौ टक्का सवाल आने ही वाला है, ठीक है। Energy flow and pyramids high weightage topics of this particular chapter. फिर last chapter that is biodiversity and its conservation, तो इसमें आपको सेक्रेड ग्रूव करना है। सेक्रेड ग्रूव इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि this is also a newly added topic, तो जो भी न्यूली एडेड टॉपिक रहता है तो ऑफकोर्स उसमें से सवाल आएगा ही आएगा। तो सेक्रेड ग्रूव्स करना है and in situ ex situ and hotspot. Hotspot वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। इन सीटू एक्स सीटू आप ये बार भी देख लो, इन सीटू एक्स सीटू में सवाल आएगा ही आएगा, that is for sure. So that was it for this video, ठीक है। क्लास इलेवेंथ के भी Most Important Topics कर लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या, हम लोग गारंटी वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं because this is most frequently asked topics, ठीक है। तो क्लास इलेवेंथ के भी हो गए एंड क्लास ट्वेल्थ के भी हो गए। इसका मतलब कि फुल biology के मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक्स हमने कंप्लीट कर लिए, ठीक है। और पढ़ना कहाँ से है ये तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। दो प्लेलिस्ट तो मैंने आपको बता ही दिए, ये वाली थियोरी वाली प्लेलिस्ट है। अगर एनसीईआरटी रीडिंग करनी हो, एक एक लाइन एक एक शब्द करना हो ना, वो भी एकदम बढ़िया तरीके से, तो ये प्लेलिस्ट में आ जाइए। इतने बढ़िया बढ़िया लेक्चर्स है। एंड अगर आपको थियोरी हो गया, अभी प्रैक्टिस करना है तो यहाँ पर आ जाइए, मॉक टेस्ट भी मिल जाएगा यहाँ पर एंड पीवाईक्यूज भी मिल जाएंगे। फिर अगर आपको एक मिनट के अंदर पीवाईक्यू करने हैं, कभी ऐसे ही बैठे हो फ्री में और, अ, बोर हो रहा है, पढ़ाई नहीं करना पर पढ़ाई करना है, मतलब पढ़ाई नहीं करना पर पढ़ाई करना है, तो आप ये प्लेलिस्ट में आ, आ सकते हैं। स्क्रोलिंग करते रहना है और पचास पीवाईक्यूज आपके ऐसे ही हो जाएंगे। तो ये वाली फटाफट प्लेलिस्ट कर लेना। एंड अगर आपको कोई टॉपिक, हाई वेटेज टॉपिक में कोई डाउट हो रहा है ना, तो ये प्लेलिस्ट में आ जाना। इसमें हाई वेटेज टॉपिक को एकदम बढ़िया तरीके से इलेबरेटिव वे में पढ़ाया गया है। So that was it for this video.
अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और कोई भी डाउट्स हो, कोई भी झिझक हो, ज़रा सा भी आपको ऐसा हेजिटेशन में नहीं रहना, you can comment down below, ठीक है। कुछ भी डाउट हो, अकेडमिक डाउट हो, नॉन अकेडमिक डाउट हो, आप बेझिझक होके पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। And NEET Rankplus Telegram channel करके है, वो टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाना, बिकॉज आगे के जो भी सेशंस होंगे ना वो हम लोग वही टेलीग्राम चैनल में डालने वाले, सो आपको अपडेट वही चैनल से मिलेगा। तो ये आप आगे जाके जो भी सेशंस, अभी धमाकेदार सेशंस होने वाले, so if you want to attend, तो आपको वो rankplus जो टेलीग्राम चैनल है, NEET Rankplus Telegram channel, 40,000 students already, अ, जुड़ चुके हैं, तो वहां पर आपको जुड़ जाना है, so that you are also updated, ठीक है। सो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye everyone.